दोस्तों, आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं वोट कार्ड में अपना मोबाइल नंबर कैसे लिंक कर पाएंगे, वो भी साथ ही साथ ही अपना मोबाइल नंबर है लिंक कर पाएंगे। अगर आपको अपना वोट कार्ड न्यू फॉर्मेट, जैसे इस प्रकार का वोट कार्ड का फॉर्मेट है वो गवर्नमेंट द्वारा जारी किया गया है, वो कैसे डाउनलोड करेंगे वो भी आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूं। मोबाइल नंबर साथ के साथ लिंक कर पाएंगे और घर बैठे कर पाएंगे दोस्तों, और अपना वोट कार्ड है न्यू फॉर्मेट में आप डाउनलोड कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। पहले दोस्तों हमें इस वेबसाइट पर विजिट करना है voters dot E C I dot G O V dot in. इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, डायरेक्ट आप यहां पे विजिट कर पाएंगे। उसके बाद हमें अगर लॉगिन आईडी है तो यहां से लॉगिन कर लेंगे, अगर नहीं है तो साइन अप वाले ऑप्शन पर क्लिक करके हमें अपनी लॉगिन आईडी है वो क्रिएट कर लेनी है। तो यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंटर करेंगे, उसके बाद मेल आईडी आप एंटर कर सकते हैं, नहीं तो ये ऑप्शनल है, इसको आप स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कैप्चा फिल कर लेना है और उसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद अपना फर्स्ट नेम फिल करेंगे, लास्ट नेम है तो लास्ट नेम फिल करेंगे, अपना एक पासवर्ड है वो यहाँ पे क्रिएट कर लेना है। उसके बाद कंफर्म पासवर्ड करेंगे और रिक्वेस्ट ओटीपी वाले ऑप्शन पे हमें क्लिक कर देना है। उसके बाद हमारे हमने जो मोबाइल नंबर एंटर किया है उस पर ओटीपी प्राप्त होगा, वो ओटीपी हमें यहाँ पे फिल कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पे ओटीपी फिल कर देता हूँ। ओटीपी फिल करने के बाद नीचे सबमिट वाला ऑप्शन है दोस्तों, ये वेरीफाई का ऑप्शन है, उस पर हमें क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे हमारी लॉगिन आईडी है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगी। उसके बाद हमें लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे जो मोबाइल से हमने क्रिएट किया प्रोफाइल वो मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करेंगे। जो पासवर्ड हमने बनाया वो पासवर्ड यहाँ पे एंटर कर लेना है। पासवर्ड एंटर करने के बाद नीचे जो कैप्चा कोड दिया है उसको एज it is यहाँ पे फिल कर लेना है। जो कैपिटल लेटर है कैपिटल और जो अल्फ़ाबेट है उसको लेटर है उसको लेटर में फिल करके यहाँ पे रिक्वेस्ट ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। एक बार दोबारा से ओटीपी प्राप्त होगा, वो ओटीपी हमें यहाँ पे फिल कर लेना है। फिल करने के बाद यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे shifting of residence correction of entry in existing electoral, ये ऑप्शन से हमें क्लिक करके अपना मोबाइल नंबर है वो लिंक करना है। तो यहाँ पहले मैं आपको दिखा देता हूँ हमारा मोबाइल नंबर लिंक है या नहीं है। मैं यहाँ पे अपना एपिक नंबर यानी कि जो हमारा वोट कार्ड का नंबर है वो यहाँ पे एंटर कर देता हूँ। उसके बाद नीचे अपना जो स्टेट है वो चूज़ कर लेना है। स्टेट चूज़ करने के बाद यहाँ पे सर्च पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से हमें पता लग जाएगा कि हमारा मोबाइल नंबर है वो यहाँ पे देखिए शो हो जाएगा, your mobile number is not registered in electoral. तो अब हमें लिंक करना है, तो उसके बाद होम पेज पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो फॉर्म नंबर एट है उसको हमें फिल कर लेना है। इस पे हमें क्लिक कर लेना है। अगर हम अपना खुद का वोट कार्ड में ऐड कर रहे हैं तो सेल्फ चूज़ करेंगे, अगर किसी अन्य का, परिवार के किसी अन्य सदस्य का ऐड कर रहे हैं तो अदर पे क्लिक करके हम ऐड कर सकते हैं। उसके बाद अपना एपिक नंबर यहाँ पे फिल कर लेना है और यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। सबमिट करने के बाद यहाँ पे डिटेल शो हो जाएगी जिनके नाम से वोट कार्ड है और उनका हस्बैंड नेम या फादर नेम शो हो जाएगा। उसके बाद ओके करेंगे। ओके करने के बाद यहाँ पे देखिए शिफ्टिंग ऑफ रेजिडेंस है, correction of entry in existing electoral, तो यहाँ पे सेकंड वाला ऑप्शन हमें चूज़ कर लेना है। यहाँ से हम issue of replacement EPIC without correction भी कर सकते हैं। तो हमें करेक्शन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो हमारा यहाँ पे स्टेट शो हो जाएगा, डिस्ट्रिक्ट, हमारी असेंबली, और उसके बाद हमें नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। हमारा नेम शो हो जाएगा, यहाँ पे एपिक नंबर शो हो जाएगा। उसके बाद हमें यहाँ पे कुछ भी नहीं छेड़ना दोस्तों। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पे आना है। तो यहाँ पे देखेंगे किस प्रकार की आप करेक्शन करना चाहते हैं वो यहाँ पे दिए हुए हैं। तो यहाँ पे मैं मोबाइल नंबर पे टिक करेंगे। अगर कोई अन्य करेक्शन भी करना चाहते हैं दोस्तों वो भी हम कर सकते हैं। तो अभी मैं आपको मोबाइल नंबर की प्रोसेस दिखाने वाला हूँ। तो मैं मोबाइल नंबर पे टिक करूँगा और उसके बाद नीचे मोबाइल नंबर एंटर करेंगे। उसके बाद वेरीफाई, हमारे मोबाइल पर ओटीपी प्राप्त होगा, वो ओटीपी यहाँ पे एंटर करके यहाँ पे अपना मोबाइल है वेरीफाई कर लेंगे। वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे हमें क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे प्लेस है वो यहाँ पे फिल कर लेंगे। फिल करने के बाद फिर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कैप्चा कोड दिया हुआ जो कैप्चा है उसको फिल करके यहाँ पे प्रीव्यू एंड सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे हमारा प्रीव्यू शो हो जाएगा। यहाँ से सारी डिटेल हम चेक कर लेंगे। हमारा मोबाइल नंबर अगर गलत है तो यहाँ तक कीप एडिटिंग वाले ऑप्शन पे करके क्लिक हम दोबारा से एडिट कर सकते हैं। अगर सब डिटेल्स चाहिए तो यहाँ सबमिट करेंगे, उसके बाद यस करेंगे तो यहाँ पर हमारा एक्नॉलेजमेंट नंबर वो जनरेट हो जाएगा, हमारी जो फॉर्म है वो सबमिट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे हम तुरंत ई इपिक डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए जो एपिक नंबर हमने यहाँ पे मोबाइल नंबर दर्ज किया था, यानी कि मोबाइल नंबर लिंक किया था, वही एपिक नंबर यहाँ पे एंटर करेंगे। उसके बाद नीचे जो स्टेट दिया उसको हमें फिल कर लेना है और सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पे पहले दिखा रहा था कि मोबाइल नंबर आपका रजिस्टर्ड नहीं है, लेकिन अभी यहाँ पे देखिए हमारा मोबाइल नंबर शो हो जाएगा, लास्ट के चार डिजिट, वो मोबाइल नंबर भी हमारा साथ की साथ है लिंक हो गया है। अब हम एपिक नंबर यानी कि जो पीवीसी वाला वोट कार्ड है कैसे डाउनलोड करेंगे, तो यहाँ पे सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे मोबाइल पर ओटीपी प्राप्त होगा, वो ओटीपी हमें यहाँ पे फिल कर लेना है। फिल करने के बाद वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे हम क्लिक करेंगे यहाँ पे हमारा जो न्यू वोटर कार्ड है वो यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। डाउनलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके हमें अपना एपिक नंबर न्यू फॉर्मेट में डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे देखिए हमारा एपिक डाउनलोड हो गया है। तो यहाँ पे आपको अपना वोट कार्ड है वो यहाँ पे शो हो जाएगा और हम यहाँ से प्रिंट करके निकाल सकते हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों हम अपने एपिक नंबर यानी कि हमारे Vote Card Main मोबाइल नंबर लिंक कर सकते हैं, न्यू फॉर्मेट में अपना वोट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। किसी भी प्रकार का आपको डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों।
वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले दोस्तों। यह एकदम फ्री है, किसी प्रकार का इसका चार्ज नहीं है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।